साथियों नमस्कार। साथियों, जैसे कि बहुत सारे किसान साथियों ने अगेती बीजाई अपने खेतों में ग्रीष्म ऋतु के धान की करी थी, अभी धान उस अवस्था में पहुंच चुका है जहां पर कि बालियां गोब में दिखाई देने लगी हैं। अब गोब में बालियां दिखाई देने के साथ ही किसान साथियों को एक नया जो स्प्रे का ट्रेंड चल रहा है उसके बारे में किसान भाइयों को जानना है और वो बार-बार पूछते हैं कि हमें इस अवस्था में क्या दवाएं लगानी चाहिए ताकि हमारे खेतों में एक तो सूखी सफ़ेद बाल ना निकले, बाल काली ना हो, दूसरा हमारे दाने में कहीं-कहीं कालापन दिखाई दे रहा है तो वो कम हो सके, दाने का भराव ज़्यादा हो, दाने की संख्याएं ज़्यादा हों बालों में, दाने का वजन ज़्यादा हो और हमें चमक ऐसी मिले जो कि मंडी के टॉप रेट हमें मिल सकें। साथियों, ये सारे पॉइंट्स कवर करने का बहुत अच्छा समय है और इस अवस्था में आप बड़ी आसानी से ये चीज़ें पा सकते हैं। अगर आप सही तरीके से इन दवाओं का उपयोग करेंगे तो आपको गजब के रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये बहुत अच्छी अवस्था है और इस अवस्था में आपको अच्छे उत्पादन से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि अब तक आपने जो दवाएं लगाई हैं अगर वो सही तरीके से लगाई हैं और आपका उत्पादन ठीक चल रहा है तो इस अवस्था में आपका उत्पादन प्रभावित भी हो सकता है और अपने उत्पादन को आप इस अवस्था में बढ़ा भी सकते हैं। जिन खेतों में थोड़ी सी ज़्यादा दूरी पर पौधे लगे हुए हैं उन खेतों में फुटाव तो ज़्यादा है, लेकिन अब बालियों को संभालने का समय है। साथियों, इस अवस्था में यदि आप यहाँ पर दवाओं का उपयोग करते हैं तो ये दवा सही लगाने का समय है। यहाँ पर जीरो जीरो पचास प्लस बोरॉन, जीरो जीरो पचास एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको देना है। बोरॉन यहाँ पर 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लगाना है। और अगर आप इस अवस्था में ये उपयोग कर लेते हैं तो इससे आपको ये सारे रिजल्ट जरूर देखने को मिलेंगे। साथियों, यहाँ पर एक जो चीज़ मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो है झंडा पत्ता। झंडा पत्ता क्या होता है? बहुत सारे किसान साथियों की आ, मतलब कमेंट में पूछते भी हैं कि झंडा पत्ता क्या होता है, इसके बारे में हमें बताएं। साथियों, जैसे कि पूरा पौधा होता है, एक स्वस्थ पौधे के अंदर बहुत सारी पत्तियां होती हैं। इन सभी पत्तियों में जितनी भी क्लोरोफिल की मात्रा होती है वो सभी बालियों के अंदर आती है और बालियों के अंदर जितने भी दाने होते हैं इन दानों को भरा भरने के लिए वो क्लोरोफिल चाहिए होता है, क्योंकि दानों के अंदर वही सारी चीज़ें चाहिए होती हैं जो पौधे के अंदर पाई जाती हैं। पौधे के अंदर जितना भी प्रोटीन है, बसा है, तेलीय कंटेंट है, वो सारी की सारी चीज़ें हमारे चावल को ज़रूरत होती है। साथियों, यहाँ पर हमारे पौधे के अंदर जितनी भी मात्रा क्लोरोफिल की है उसे दाने तक पहुँचाने का काम करता है जीरो जीरो पचास। इसलिए जीरो जीरो पचास लगाने का ये सही समय है, क्योंकि इस अवस्था में हमारे दाने को भरने का समय चल रहा है। दाने पर आप यहाँ पर देख सकते हैं हल्का हल्का फूल बन रहा है। बहुत सारे किसान साथी पूछना चाहते हैं किस अवस्था में स्प्रे किया जाए, तो यहाँ पर जब फूल आपको दाने के ऊपर दिखाई देने लगे, यह सबसे सही समय होता है जिस समय पर कि परागण हो रहा होता है और परागण के समय से पहले पहले आपको स्प्रे करना होगा। परागण के समय से पहले अगर आप स्प्रे कर देते हैं तो आपके दाने के भराव के साथ साथ आपके दाने में चमक ज़्यादा होगी और परागण अच्छा होने से आपके दाने में बालियों, आपकी बालियों में दानों की संख्या ज़रूर बढ़ेगी और वजन बहुत अच्छा रहेगा।
साथियों, यहाँ पर सबसे अच्छी चीज़ मैं आपको बता दूं, बोरॉन क्या काम करता है। बोरॉन आपके दाने के अंदर जो थोथा दाना है बिल्कुल, उस दाने में जब फूल बनेगा तो फूल से परागण की क्रिया होने पर दाने को भरने का काम यहाँ पर बोरॉन बहुत अच्छा करता है। बहुत सारे तने कमज़ोर हो जाते हैं जबकि बालियां निकल रही होती हैं, उस अवस्था में यदि बोरॉन का स्प्रे हो जाता है तो तने को मजबूती प्रदान करने का काम बोरॉन करता है। पोटास यहाँ पर क्या काम करता है? पोटास हमारे पौधे के अंदर जितनी भी क्लोरोफिल की मात्रा पाई जाती है उसे दाने तक भेजने का काम करता रहता है आखिरी मोमेंट तक। हमारे जो प-, झंडा पत्ता होता है, ये झंडा पत्ता हमारी बालियों के लिए सुरक्षा प्रदान करने वाला पत्ता होता है और आखिरी समय तक भोजन हमारी दानों को देने वाला होता है, क्योंकि ये झंडा पत्ता आखिरी समय तक हरा बना रहना चाहिए और ये स्प्रे हमारे झंडा पत्ते पर पूरी तरह से चिपक जाता है। और पोटास का स्प्रे होने के बाद जब तेज़ पड़ रही गर्मी जो होती है वो पत्तियों के द्वारा यहाँ पर हमारे भोजन को नहीं बनाने देती है और पत्तियों को प्रभावित करती है। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पत्तियाँ जल्दी से सूख जाती हैं। अगर पोटास का स्प्रे हो जाता है तो वो यहाँ पर एक तरह से रक्षक का काम करता है और आखिरी मोमेंट तक भोजन बनाने की प्रक्रिया को रेगुलर बनाए रखता है। इससे आखिरी मोमेंट तक भोजन बनता रहता है और हमारे दाने को मिलता रहता है और पौधे के अंदर नीचे जो क्लोरोफिल की मात्रा होती है वो आखिरी मोमेंट तक दाने तक जाती है। दाने का भराव ज़्यादा अच्छा हो जाता है। दाने का ज़्यादा अच्छा भराव होने से हमारे दाने में वजन ज़्यादा अच्छा रहता है, दाने में चमक ज़्यादा आती है क्योंकि बोरॉन लगा हुआ होता है और तने में मजबूती होने की वजह से हमारे पौधे के तने में जल्दी से हॉपर जैसे रोग नहीं आते। जैसे कि आपने देखा होगा खेतों में बहुत तेज़ी से हॉपर आ जाता है और बहुत तेज़ी से हमारे खेत ख़त्म होने के कगार पर पहुंच जाते हैं। साथियों, इस टाइप से यदि आप इस अवस्था में स्प्रे करते हैं तो आपको गजब के रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेंगे। समथिंग एक किलोग्राम पोटास को 100 ग्राम बोरोन के साथ मिलाकर लगभग 150 लीटर से 200 लीटर पानी के साथ मिलाकर स्प्रे जरूर करें, क्योंकि हमें अपने पौधे को अच्छे प्रकार से नहलाना होता है। ऊपर से यदि हम पूरे पत्ते को धुल देते हैं तो तने तक नीचे तक पानी जाना चाहिए, बालियों पर जो भी यहाँ पर कार्बन लगा होता है वो भी धुल जाना चाहिए। और यहाँ पर कुछ साथी पूछना चाहते हैं कि हमारे पौधे में काला दाना दिखाई दे रहा है, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं। इस टाइप का अगर काला दाना है तो पोटास के स्प्रे के पहले या पोटास के स्प्रे के दो दिन के बाद में आप यहाँ पर इमीडा ले लें या लैम्डा ले लें। लैम्डा ज़्यादा बेहतर रहेगा। 250 एम एल लैम्डा लेकर उसका एक स्प्रे अपने खेतों में दे दें, ताकि उड़ने वाला कीट जो डंक मार के दाने को थोथा कर देता है वो हमारे दाने को प्रभावित ना कर सके। इससे हमारा दाना काला नहीं होगा क्योंकि दाने में भराव सही हो जाएगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट यहाँ पर बता दूं, कुछ साथी कहना चाहते हैं कि हमारे खेत में स्वतः ही सूखी बाल निकल रही है, सफ़ेद बाल निकल रही है, तो क्या कारण हो सकता है? उसके पीछे का कारण है हमारे पौधे के तने की जड़ में होने वाली सुंडी, और उस सुंडी की वजह से तना छेदक रोग की वजह से हमारा गर्दन तोड़ बन रहा है। साथियों, इससे जब हम पौधे के तने को ऊपर खींचते हैं तो वो सूखा हुआ नीचे से निकलता है और हमारी बालियां भी बिल्कुल सफ़ेद निकलती हैं।
इसे नियंत्रित करने के लिए हमने पहले बहुत सारे कीटनाशक अच्छे सजेस्ट किए थे, जिसमें क्लोरेंटरनिलिप्रोल एक बहुत अच्छा कीटनाशक रहा है, जिसमें 18.5% क्लोरेंटरनिलिप्रोल अगर हमने स्प्रे किया तो हमारे पौधे के तने में यहाँ पर सुंडी ना होने की वजह से हमारी बालियाँ बिल्कुल सफ़ेद नहीं निकली हैं, ठीक है, बालियाँ काली नहीं हुई, जिसकी वजह से हमारे दाने स्वस्थ रहे हैं। तो साथियों, अगर आपके खेतों में भी यहाँ पर सफ़ेद बालियाँ दिखाई दे रही हैं तो आपको यहाँ क्लोरेंटरनिलिप्रोल 18.5% समथिंग 80 एम एल लेना है और 80 एम एल लेकर एक एकड़ ज़मीन में लगभग 150 लीटर पानी के साथ में खेत में पानी लगाने के बाद जब नमी बन जाए तब स्प्रे करना है और लगभग 2 से 3 पानी रेगुलर अवस्था में देने हैं। इससे आपके खेत में जल्दी से तना छेदक रोग रुकेगा और आपकी जो बालियाँ सफ़ेद निकलने के कगार पर हैं वो बालियाँ सफ़ेद नहीं निकलेंगी, इससे आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। साथियों, आशा करता हूँ आप मेरी बात समझ पाए होंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछना। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।